Hello children, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. This is General Knowledge of class 6 and today I am going to teach you about breeds of dogs. Breeds होती है नस्ल, डॉग होते हैं, डॉग मीन्स कुत्ता। तो आज के इस लेसन में हम डॉग्स की कुछ नस्ल के बारे में पढ़ेंगे। Let's study. Dogs are our best friends and not only they serve, care and guard human being but also a loyal toward them. जो डॉग होते हैं, जो कुत्ते होते हैं, वह हमारे केवल दोस्त ही नहीं होते हैं, इसके अलावा वे हमें अपनी सेवा देते हैं और हमारी देखभाल करते हैं, ह्यूमन बीइंग की केयर करते हैं, देखभाल करते हैं। इसके अलावा वह हमारे प्रति, ह्यूमन बीइंग के प्रति बहुत ही निष्ठावान रहते हैं, बहुत ही विश्वास पात्र रहते हैं। कहा भी जाता है कि जो डॉग है उसको सबसे ज़्यादा विश्वास, विश्वास का एनिमल माना जाता है। सबसे ज़्यादा अगर किसी पर एनिमल्स में विश्वास किसी पर कर सकते हैं तो वे एक केवल डॉग की प्रजाति होती है। Answer the following question with the help the with the help of the given help box. Question के आंसर देने हैं हेल्प बॉक्स का यूज़ करके। इसमें हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, here is the help box, इसका यूज़ करके हमें इनके क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Number one is which tallest breed of dog is nicknamed gentle giant. कौन सी, कौन सी ऐसी प्रजाति, मतलब सबसे बड़ा, सबसे लंबी प्रजाति का डॉग है ये, और जिसका निकनेम जेंटल गेंट है, तो इसका नाम है डॉग का Great Dane, G R E A T, Great Dane, D A N E, Dane. Next one is which is the smallest breed of dog and is named after a state in Mexico. Which is the smallest breed, मतलब सबसे छोटी नस्ल का कुत्ता, सबसे छोटा कुत्ता, कुत्तों में सबसे छोटी नस्ल का कुत्ता होता है ये, सबसे छोटा होता है। And is named after a state, और इसका जो नाम रखा गया है वो मैक्सिको की एक स्टेट पर रखा गया है, स्टेट के नाम पर रखा गया है। तो इसका नाम है चिहु, Chihuahua, Chihuahua. Next one, which is the most popular breed of a dog in the world. संसार में सबसे ज़्यादा पॉपुलर पॉपुलर नस्ल, लोकप्रिय नस्ल कुत्ते की कौन सी है? डॉग की सबसे ज़्यादा पॉपुलर नस्ल या फिर पॉपुलर ब्रीड का कुत्ता डॉग कौन सा है संसार में? तो इसका नाम है Labrador retriever, Labrador retriever.
Next one is name the dog which is also known as the royal dog of Egypt and is one of the oldest known breed of domestic domesticated dog. Name the dog which is known as the royal dog. उस डॉग का नाम लिखिए जिसको रॉयल डॉग कहा जाता है, कहाँ का? इजिप्ट का। And is one of the oldest known breed. और इसके अलावा इसको पालतू जा पालतू कुत्तों पालतू कुत्तों की सबसे पुरानी नस्ल भी कहा जाता है। तो इसका नाम है Saluki, S A L U K I. Which is which breed of a dog was used as a messenger dog during both the world war? जो दो विश्व युद्ध हुए हैं उनमें यह डॉग, ये जो मतलब कौन सा डॉग है जिसको एक मैसेंजर की तरह यूज किया गया था, तो इसका नाम है Rottweiler, Rottweiler. Next one is which popular kind of dog is the Snoopy of the comic strip Peanut? किस पॉपुलर नस्ल का कुत्ता कॉमिक स्ट्रिप पीनट का स्नूपी है? तो इसका नाम है beagle, B E A G L E, beagle. Next one, name the breed of the mountain dog from Afghanistan. Name the breed of the dog, mountain dog. Mountain mountain dog की नस्ल का नाम लिखिए जो कि अफगानिस्तान में पाया जाता है। तो इसका नाम है Afghan hound, A F G H A N, Afghan hound, H O U N D. Number eight, which breed of a dog is nicknamed as the backless dog? कौन सी नस्ल का डॉग है जिसका निकनेम बैक बैकलेस डॉग की तरह रखा गया है? तो इसका नाम है Basenji, Basenji. Next one is name the fastest breed of dog which can reach average race speed in speeds of around excess of 18 metre per second. यह सबसे तीव्र गति से, मतलब फास्टेस्ट, सबसे तीव्र गति की नस्ल का कुत्ता है, तेज दौड़ने वाला कुत्ता है। और इसकी जो रेस है, मतलब इसकी जो स्पीड है वो लगभग 18 मीटर पर सेकेंड है। इसका नाम है greyhound dog, greyhound dog. Next one, which breed of a dog is referred a Shoganci Sogansi Kuan in Chinese which means puffy lion dog. कौन सी नस्ल का डॉग है जिसको सो सोगंसी कुआन कहा जाता है, उसको रेफर किया जाता है इन चाइनीज, चाइनीज में कहा जाता है, which means जिसका मीन्स होता है पफी लॉयन डॉग। तो इसका नाम है चो चाऊ, चो चाऊ। आज के इस लेसन में हमने पढ़ा डॉग्स की कुछ नस्ल के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.